अच्छा बेटे, हम, हम आ रहा आज का टॉपिक है Allotropy. तो ऑक्सीजन को देखें बेटा अगर हम, तो ऑक्सीजन O2 की फॉर्म में भी पाई जाती है और ऑक्सीजन O3 की फॉर्म में भी पाई जाती है। अब है सेम, दोनों गैसेस हैं, ऑक्सीजन O2 की फॉर्म में भी पाई जाती है और O3 के फॉर्म में भी पाई जाती है। अब कार्बन है बेटा, कार्बन ब्लैक जो होता है वो ग्रेफाइट की फॉर्म में भी पाया जाता है, जिससे लेड पेंसिल बनती है बेटा। वो डायमंड की फॉर्म में भी पाया जाता है। है सिर्फ कार्बन, लेकिन सिर्फ अरेंजमेंट की डिफरेंट, एटम्स की डिफरेंट अरेंजमेंट की वजह से वो डिफरेंट फॉर्म्स में पाया जाता है। तो इस फिनोमेना को हम कहते हैं Allotropy. नुमान वालेकुम सलाम बेटा, टाइम से आया करें। तो ये डेफिनेशन है बेटा कि अगर कोई सब्सटेंस है जो एग्जिस्ट करती है एक से ज्यादा फॉर्म्स में, किसी एक आ, किसी एक सब्सटेंस का एक से ज्यादा फॉर्म्स में पाया जाना कहलाता है Allotropy. एक मिनट बेटा, इसकी डेफिनेशन देखें। अच्छा, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था, एक बच्चा कह रहा है, बाकी बच्चे बताएं। हुजैफा कह रहा है कि सर आवाज कट रही है। बेटा आवाज ठीक आ रही है? बेटा आवाज ठीक आ रही है? चलें ठीक हो गया, गुड है। हाँ फोर जी आ रहा है, पहले थोड़ा सा उसका इशू था। तो देखिए बेटा, अभी आपके सामने मैंने एक साइड पे लिखा है ऑक्सीजन, यानी कि एक ही ऑक्सीजन है वो O2 की फॉर्म में भी पाई जाती है और O3 की फॉर्म में भी पाई जाती है। और दूसरी तरफ कार्बन है बेटा, कार्बन ग्रेफाइट के फॉर्म में भी पाई जाती है, डायमंड के फॉर्म में भी पाई जाती है।
नो वॉइस, आवाज कट रही है बेटा, मैंने म्यूट किया था। नहीं अब नहीं कट रही होगी बेटा। Actually someone is calling me constantly, I don't know what to do of him और हर अननोन नंबर से मुझे बार बार कॉल आ रही है, तो मेरा इंटरनेट कनेक्शन उस वजह से। चलें लीव it. तो मैं डेफिनेशन को मार्क कर रहा हूँ बेटा Allotropy की। द एग्जिस्टेंस, मैं इसको ब्लू से मार्क कर देता हूँ। The existence of an element in more than one forms in same physical state is called allotropy. के existence of an, an element, यहाँ पर कौन सा एलिमेंट है? ऑक्सीजन, और लेफ्ट साइड पे हमने कौन से एलिमेंट की बात की है? Carbon. Exist of, existence of an element in more than one forms, एक से ज्यादा हालतों में पाया जाना। यही ऑक्सीजन और ओजोन, ये दो फॉर्म्स में पाई जा रही है, तो एक से ज्यादा फॉर्म्स में मौजूद है। अगर कार्बन की बात करें तो it is present in the form of graphite and diamond. तो एक ही सब्सटेंस है जो एक से ज्यादा फॉर्म्स में पाई जा रही है इन सेम फिजिकल स्टेट। अब इन दोनों की फिजिकल स्टेट गैस है, इन दोनों की फिजिकल स्टेट सॉलिड है। तो अगर कोई सब्सटेंस एक से ज्यादा फॉर्म्स में पाई जाती है लेकिन उसकी फिजिकल स्टेट सेम हो, तो वो फिनोमेना या वो प्रोसेस क्या कहलाता है बेटा? इसे कहते हैं Allotropy. तो existence of an element in more than one forms, एक से ज्यादा हालतों में किसी एलिमेंट का पाया जाना in same physical state is called allotropy. इस प्रोसेस को क्या कहते हैं बेटा? Allotropy. अक्सर बच्चे ये वर्ड भूल जाते हैं, इन सेम फिजिकल स्टेट, ये लिखना बहुत जरूरी है। ऐसे तो ऑक्सीजन O2 की फॉर्म में गैस है और ग्लूकोज की फॉर्म, ग्लूकोज में भी ऑक्सीजन मौजूद है, ग्लूकोज सॉलिड है, तो उसकी बात नहीं कर रहे। अगर कोई सब्सटेंस प्योर फॉर्म में एक ही physical state, it means physical state या लिक्विड होती है या गैस होती है या सॉलिड होती है, एक ही फिजिकल स्टेट में कोई सब्सटेंस प्योर फॉर्म में एक से ज्यादा हालतों में पाई जाए, जैसे ओजोन और ऑक्सीजन गैस, दोनों ऑक्सीजन से मिलकर बने हैं। इसी तरह से आ, सल्फर की यहाँ पर एग्जांपल्स हैं बेटा, आगे हमारे पास ये नीचे मैं इसको बिल्कुल एंड पे देके सर्कल कर रहा हूँ। सल्फर रोम्बिक फॉर्म में भी पाई जाती है और मोनोक्लिनिक फॉर्म में भी पाई जाती है। ये रोम्बिक और मोनोक्लिनिक क्या है? ये बेटा एलिमेंट्स की अरेंजमेंट है। अगर इसको आसान लफ्जों में ऐसे मैं अगर बनाने की, ड्रा करने की कोशिश करूं तो सपोज एक की एक की शेप इस तरह से होगी और दूसरे की शेप इस तरह से होगी, यानी कि एक ही सब्सटेंस है, सिर्फ एट, उसके अंदर एलिमेंट्स की अरेंजमेंट डिफरेंट हो गई या उनके में नंबर ऑफ एटम्स डिफरेंट हो गए और वो एक से ज्यादा फिजिकल स्टेट्स में पाई जा रही है, तो इसे कहते हैं Allotropy.
आ, सर दोबारा समझा दें। हाँ बेटा मैं रिवाइज कराता हूँ, ये रिवाइज हो जाएगा दोबारा सारा। तो देखिए हमने दोबारा मैं इसको स्टार्ट से वही एग्जांपल बताता हूँ कि आप हमारे पास एक एलिमेंट है ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन जो एलिमेंट है बेटा, अगर उसके ऑक्सीजन के दो एटम आपस में मिलें तो वो बनाते हैं O2, जिसे हम कहते हैं ऑक्सीजन गैस, और अगर तीन एटम मिले तो उसे हम कहते हैं ओजोन गैस। तो एक ही एलिमेंट का एक से ज्यादा फॉर्म्स में पाया जाना Allotropy कहलाता है। I hope कि अब आप लोगों को ये क्लियर होगा कि इसको क्या कहते हैं, Allotropy. तो इसकी डेफिनेशन बेटा, the existence of an element in more than one forms in same physical state is called allotropy. अब Allotropy की दो रीजंस हैं बेटा, या तो Allotropy की पहली रीजन है बेटा the existence of two और मोर काइंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स। अच्छा इसको एक मिनट में ऐसे करें, पहली वजह बेटा डिफरेंट नंबर ऑफ एटम्स, एक रीजन है डिफरेंट नंबर ऑफ एटम्स। अब यहाँ पर ऑक्सीजन गैस के अंदर नंबर ऑफ एटम्स दो है, ओजोन गैस is, अगर हम इसको सांस ले तो हमारे लिए हार्मफुल है, लेकिन हम हमसे दूर एटमॉस्फेयर में मौजूद है, वहां पर बेटा ये आ, हमारे लिए बेनिफिशियल है। सन से आने वाली हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज को ये आ, उनसे हमें प्रोटेक्ट करती है। तो अब Allotropy की दो रीजन हैं बेटा, या तो नंबर ऑफ एटम डिफरेंट हो सकते हैं, जैसे कि O2 के अंदर ऑक्सीजन के कितने एटम्स हैं, दो, और O3 के ऑक्सीजन की O3 के अंदर ऑक्सीजन के कितने एटम हैं, थ्री। तो पहली बेटा Allotropy की रीजन क्या है कि नंबर ऑफ एटम डिफरेंट हो सकते हैं। सेकंड रीजन क्या है, डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, यानी कि ये दो, पहले तो आप इनके ये दो पॉइंट माइंड में रखें कि Allotropy यानी कि एक ही एलिमेंट एक से ज्यादा फॉर्म्स में पाया जाता है। कैसे? उसकी एक वजह हो सकती है कि बेटा डिफरेंट नंबर ऑफ एटम्स हो, जैसे ऑक्सीजन के अंदर दो और ओजोन के अंदर ऑक्सीजन के तीन, तीन एटम्स हैं, तो ये डिफरेंट नंबर ऑफ एटम है। और दूसरा है बेटा डिफरेंट अरेंजमेंट, जैसे कि नीचे अगर देखें रोम्बिक और मोनोक्लिनिक का लिखा हुआ है, या हम डायमंड की बात करें बेटा अगर, तो डायमंड में कार्बन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है, यानी कि वो टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट में जुड़े हुए होते हैं बेटा। अगर उसके और एंगल 109 का होता है, यानी कि दो कार्बन एटम्स के दरमियान, सारे कार्बन एटम्स के दरमियान एंगल 109 का होता है, अरेंजमेंट की बात हो रही है। अगर हम बात करें ग्रेफाइट की बेटा, तो ग्रेफाइट में कार्बन के सारे कार्बन एटम के दरमियान 90 का एंगल होता है।
इस तरह से लीनियर अरेंजमेंट होती है। तो सिर्फ है एक ही चीज कार्बन, उसकी अरेंजमेंट डिफरेंट होने से वो एक डिफरेंट उसकी डिफरेंट फॉर्म बन जाती है। यानी कि अगर डिफरेंट अरेंजमेंट हुई है तो वो ग्रेफाइट भी हो सकता है और वो डायमंड भी हो सकता है। तो दूसरी रीजन क्या है बेटा कि Allotropy की, कि डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स। तो अगर शॉर्ट क्वेश्चन आया बेटा कि डिफाइन Allotropy, शॉर्ट क्वेश्चन आया है डिफाइन Allotropy, तो उसमें आप ये लाइन लिखेंगे बेटा कि existence of an element in more than one forms in same physical state is allotropy. Allotropy is due to allotropy is due to different number of atoms, पहला पॉइंट, और दूसरा point different arrangement of atoms. यानी कि अगर जस्ट शॉर्ट क्वेश्चन आया तो उसमें आपने ये चीजें लिखनी है, ये दो पॉइंट पूरे नहीं लिखने, जस्ट आपने उसमें ये लिखना है डिफरेंट नंबर ऑफ एटम्स और दूसरे में डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स के। Allotropy की दो रीजंस हैं, या तो एटम्स की तादाद डिफरेंट हो सकती है या एटम्स की अरेंजमेंट जो है वो डिफरेंट हो सकती है मॉलिक्यूल के अंदर, तो वो डिफरेंट सब्सटेंसेस बन जाती हैं और इस फिनोमेना को Allotropy कहा जाता है। अब एक और शॉर्ट क्वेश्चन आता है, Allotropy के रीजन क्या है, Why, what is reason of allotropy. अगर अलग शॉर्ट क्वेश्चन आता है रीजन ऑफ Allotropy, उसमें फिर हमें ये पॉइंट वन और पॉइंट टू सारे लिखने पड़ेंगे। अब इनको डिटेल से डिस्कस करते हैं पॉइंट वन एंड टू को। The existence of two or more kind of molecule of an element each having different number of atoms such as allotropes of oxygen are oxygen and ozone. के एक ही एलिमेंट है, उसके नंबर ऑफ एटम्स डिफरेंट हैं, तो वो एक डिफरेंट फॉर्म उसकी बन जाती है। जैसा कि ओजोन में ऑक्सीजन के तीन एटम्स हैं और ऑक्सीजन गैस के अंदर ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं। सेकंड है बेटा arrangement, different arrangement of मालिक two or more atoms or molecules in crystal of the element such as sulfur shows allotropy. अब सल्फर के अंदर Allotropy शो होती है, ये नीचे उसका स्ट्रक्चर भी बनाया है, due to different arrangement of molecules in S eight crystal. कि सल्फर का जो बेटा क्रिस्टल है उसके अंदर सल्फर के आठ एटम्स होते हैं, एक क्रिस्टल के अंदर सल्फर के आठ एटम्स होते हैं। अब उनकी सिर्फ डिफरेंट अरेंजमेंट की वजह से उनमें, जो उनकी डिफरेंट अरेंजमेंट की वजह से वो डिफरेंट सब्सटेंसेस बन जाती हैं। मैं आपको ये उधर से इसका स्ट्रक्चर नेट से भी शो करवा देता हूँ।
अब देखें बेटा, ये मैं इसको इंसर्कल करता हूँ स्ट्रक्चर को, ये अब इसके अंदर भी सल्फर के आठ एटम्स हैं और इसके अंदर भी सल्फर के आठ एटम हैं, लेकिन ये वाली अरेंजमेंट डिफरेंट है और मोनोक्लिनिक अरेंजमेंट डिफरेंट है। एक रोम्बिक सल्फर है और दूसरा मोनोक्लिनिक सल्फर है। फर्क किसका है? सिर्फ इनके अंदर फर्क इसमें आ रहा है बेटा अरेंजमेंट ऑफ एटम्स का, इनके अंदर सिर्फ अरेंजमेंट का डिफरेंस है। अ, जी बेटा Numan, three dimensional structure is found in crystalline solids. जी बेटा ये शॉर्ट क्वेश्चन इसमें से बनते हैं और इसमें इसका ओवरऑल कलेक्टिव एक लॉन्ग क्वेश्चन है, लेकिन इसमें इंडिविजुअल शॉर्ट क्वेश्चन भी बनते हैं। तो ये आप बेटा मोनोक्लिनिक सल्फर और रोम्बिक सल्फर मैंने आपको शो कर दिया कि इनके अंदर जस्ट अरेंजमेंट की डिफरेंट है, एक में डिफरेंट अरेंजमेंट बन रही है, एक लॉन्गिट्यूडनल फॉर्म में है और एक, अ, क्रिस्टलाइन फॉर्म में, यानी कि उसमें डायमंड की तरह का उसकी शेप आपको नजर आ रही है। तो है दोनों के अंदर आठ आठ एटम, लेकिन सिर्फ उनकी, अ, अरेंजमेंट जो है वो डिफरेंट है। तो सेकंड रीजन है due to arrangement, different arrangement, कि different arrangement of two or more atoms of molecules in a crystal of element such as sulfur shows allotropy due to different arrangement of molecules in the crystal. ये Allotropy की दो रीजंस हैं बेटा, different due to different number of atoms and due to different arrangement of atoms. अब बेटा नेक्स्ट पैराग्राफ को मैं रीड कर रहा हूं और आप इसमें एक शॉर्ट क्वेश्चन लिखेंगे, ट्रांजिशन टेम्परेचर। एक अलग शॉर्ट क्वेश्चन आता है, very important short question, what is meant by transition temperature. ये एक शॉर्ट क्वेश्चन आता है, हम इसकी तरफ आते हैं बेटा। मैं पहले ऊपर की लाइनें रीड करता हूं बेटा, जस्ट उसको लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो उसमें लिखेंगे, अदरवाइज शॉर्ट उसमें से नहीं बनता। Allotropy of solids have different arrangement of atoms in the space at a given temperature. The arrangement of atom also changes with the change of temperature and new allotropic form is produced. बेटा देखिए अभी हमारे पास नीचे वाली एग्जांपल देखें, ये एग्जांपल देखें बेटा, रोम्बिक और मोनोक्लिनिक, यानी कि टेम्परेचर अगर चेंज करें, सल्फर जो है बेटा वो 96 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर से पहले पहले रोम्बिक फॉर्म में होता है, जो आपको इस तरह से शो हो रही थी बेटा, जो कुछ इस तरह की शेप में थी वो रोम्बिक फॉर्म। तो यानी कि सल्फर का जो क्रिस्टल होता है बेटा वो रोम्बिक फॉर्म में होता है लेस देन 96 टेम्परेचर पर, और अगर 96 टेम्परेचर उसको हम दे दें तो 96 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो मोनोक्लिनिक फॉर्म में चेंज हो जाता है, जो इस तरह की शेप आपको एक लॉन्गिट्यूडनल शेप शो हो रही थी। तो इसका मतलब ये जो टेम्परेचर है जिस पर एक एलोट्रॉप दूसरे एलोट्रॉप में चेंज हो रहा है, इस टेम्परेचर को कहते हैं ट्रांजिशन टेम्परेचर, कि ऐसा टेम्परेचर जिस पर एक एलोट्रॉपिक फॉर्म दूसरी एलोट्रोपिक फॉर्म में चेंज हो जाए, इसे कहते हैं ट्रांजिशन टेम्परेचर। और इसको मार्क करेंगे बेटा, the temperature at which one allotrope changes into another is called transition temperature. कि वो टेम्परेचर जिस पर एक एलोट्रोपिक फॉर्म दूसरे एलोट्रोपिक फॉर्म में तब्दील हो जाए उसे कहते हैं transition temperature. For example transition temperature of sulphur is 96, और उसमें ये आप, अ, डायग्राम यानी कि ये वाली इक्वेशन है वो इस शॉर्ट क्वेश्चन में लिखेंगे। अगर शॉर्ट क्वेश्चन आया डिफाइन ट्रांजिशन टेम्परेचर, तो जो लाइन आपके सामने मार्क की हुई है बेटा, ऑलमोस्ट टू लाइंस है और नीचे एक इक्वेशन है, ये याद रखेंगे। और याद रखेंगे बेटा कि सल्फर 96 से पहले रोम्बिक फॉर्म में और 96 पर मोनोक्लिनिक फॉर्म में पाया जाता है। तो ये एमसीक्यू भी आ जाते हैं कि below 96 degree centigrade temperature sulphur is present in rhombic form या मोनोक्लिनिक फॉर्म, या फिर ऐसे एमसीक्यू आ सकता है कि, अ, at 100 degree centigrade, at 100 degree centigrade sulphur किस फॉर्म में पाया जाता है, सल्फर का कौन सा एलोट्रॉप पाया जाता है, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर मोनोक्लिनिक फॉर्म में होगा, क्योंकि 96 से सारा मोनोक्लिनिक बन जाता है। O2 का बेटा मुझे, अ, उसका नहीं मालूम, ट्रांजिशन टेम्परेचर मुझे नहीं मालूम, यानी कि लेकिन ये उसको भी कन्वर्ट किया जा सकता है, O2 को O3 में और O3 को O2 में कन्वर्ट किया जा सकता है, लेकिन मुझे उनका अभी एग्जैक्ट वैल्यूज नहीं याद। तो ये बेटा ट्रांजिशन टेम्परेचर। इसी तरह से ट्रांजिशन टेम्परेचर की कुछ और एग्जांपल्स भी दी हुई हैं बेटा। अदर एग्जांपल, अब बेटा टिन है और वो उसकी ये दो एग्जांपल्स हैं। जो टिन है बेटा उसका सिंबल है, एस एन, टिन का सिंबल एस एन और फास्फोरस का सिंबल, अ, पी। अब बेटा अगर फास्फोरस का टेम्परेचर रूम टेम्परेचर है या, अ, 25 डिग्री सेंटीग्रेड है या 100 डिग्री सेंटीग्रेड है, इस टेम्परेचर पर जो फास्फोरस हमें मिलता है वो व्हाइट फॉर्म में मिलता है, और अगर उसको टेम्परेचर हम 250 कर दें तो वो रेड बन जाता है। 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर, अ, जो फास्फोरस एग्जिस्ट करेगा उसका कलर रेड होगा। तो इसका मतलब है जो फास्फोरस का ट्रांजिशन टेम्परेचर है that is 250 degree centigrade. 250 से बिलो होगा तो व्हाइट, 250 से अबव होगा तो रेड। अ, तीन एग्जांपल्स करनी है बेटा, ये तीनों एग्जांपल इस तरह से करनी है क्योंकि ये एमसीक्यू आ जाते हैं कि phosphorus exist at, uh, at 100 degree centigrade phosphorus exist in white form या फिर रेड फॉर्म, और या फिर Allotropy का जब सारा लॉन्ग आएगा बेटे तो आपने Allotropy की डेफिनेशन लिखी, रीजंस लिखी, फिर ट्रांजिशन टेम्परेचर लिखा और फिर उसमें आपने ये तीनों एग्जांपल्स करनी पड़ेगी। इसी तरह से एक और सब्सटेंस है बेटा टिन, जिसको जो कि क्यूबिक फॉर्म में पाई जाती है या फिर टेट्रागोनल फॉर्म में पाई जाती है।
तो इसका एमसीक्यू आता है बेटा कि at room temperature tin is present in white form या टेट्रागोनल या फिर क्यूबिक, तो इसका टेम्परेचर याद रखेंगे। या फिर एमसीक्यू आता है कि टिन का जो ट्रांजिशन टेम्परेचर वो कितना है। तो अगर टिन को आप फ्रिज में रख दें तो वो ग्रे कलर का बन जाएगा, और अगर आप उसको रूम टेम्परेचर में बाहर निकाल के रख दें तो उसका कलर व्हाइट हो जाएगा। It means वो ऑटोमेटिकली कलर चेंज करेगा टेम्परेचर की वजह से। तो लास्ट में बेटा कि white phosphorus is very reactive, poisonous and waxy solid, it exist in tetra atomic molecule. Tetra का मतलब होता है चार, यानी कि फोर फास्फोरस जो है एक दूसरे ऐसे एक फास्फोरस के साथ चार फास्फोरस के एटम्स आगे जुड़े होते हैं, tetra atomic. While red phosphorus is less reactive, non poisonous and brittle powder. तो ये डिफरेंस आ सकता है बेटा कि रेड फास्फोरस और व्हाइट फास्फोरस और रेड फास्फोरस में क्या डिफरेंस है। तो रेड फास्फोरस वेरी रिएक्टिव है और पॉइजनस है और वैक्सी सॉलिड है, it means चिपकने वाला सॉलिड होगा वैक्स की तरह। जबकि जो रेड फास्फोरस है वो लेस रिएक्टिव है, नॉन पॉइजनस है, जहरीला नहीं है और ब्रिटल पाउडर है। ब्रिटल का मतलब होता है कोई ऐसी चीज जिसको आप हिट करो और वो फौरन आसानी से टुकड़े टुकड़े हो जाए, जिसका टूटना आसान हो, वो आसानी से ब्रेक हो जाए, वो सब्सटेंस क्या कहलाती है, ब्रिटल कहलाती है। जी Allotropy depends upon temperature. Temperature की वजह से एक एलोट्रोपिक फॉर्म दूसरे एलोट्रोपिक फॉर्म में चेंज हो जाता है। सर ये कौन सा टिन है? बेटा टिन मेटल है एक। मोस्टली ये जो आप टिन जो टिन होते हैं ना बेटा, जो कोल्ड ड्रिंक्स के टिन पैक होते हैं, उनके अंदर एक्चुअली टिन की कोटिंग की गई होती है। जो व्हाइट कलर का आपको उनके नजर आ रहा होता है ना बेटा, वो टिन की कोटिंग करते हैं ताकि वो उसको जंग ना लगे। तो टिन काफी एक प्रोटेक्टिव मेटल है जिस, जिसको रस्ट नहीं लगता। उनको tin mostly I think so कहा भी इसी वजह से जाता है। मोस्टली फूड के जितने भी पैकिंग्स होती हैं उनके अंदर जो कोटिंग की जाती है वो टिन से की जाती है। टिन एक मेटल है बेटा और उसका सिंबल एस एन है। तो ये बेटा हमारा आज का टॉपिक था, ये हमारा आज का टॉपिक है बेटा। अगर अब ओवरऑल अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है बेटा तो मैं उसकी फॉर्मेशन लिख देता हूँ। अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन आया है बेटा तो सबसे पहले आप Allotropy को डिफाइन करेंगे, फिर आप उसकी रीजन लिखोगे, Allotropy is due to, फिर आप ट्रांजिशन टेम्परेचर को ट्रांजिशन टेम्परेचर को डिफाइन करके उसकी फिर तीन एग्जांपल्स दे दोगे बेटा, ठीक है। आ, सर ये पैराग्राफ भी करना है, हाँ जी बेटा ये पैराग्राफ करना है। और ये आखिर में ये अलग शॉर्ट क्वेश्चन आज आ सकता है बेटा कि व्हाइट फास्फोरस और रेड फास्फोरस के आप उनका डिफरेंस लिखो।
अब बेटा आप लोगों ने क्या करना है, टेस्ट योर सेल्फ के क्वेश्चन मैं ब्रीफली बता देता हूँ। आप लोगों ने क्या करना है बेटा, आ, सर अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन आए तो पूरा पैराग्राफ, जी बेटा वैसे पूरा लिखना है, जिस लिखना सारा है, लॉन्ग आता है तो सारा लिखना है बेटा हेडिंग्स के साथ। अच्छा टेस्ट योर सेल्फ के बेटा क्वेश्चन देखें, which form of sulphur does exist at room temperature. आप बताएँ रूम टेम्परेचर पे किस फॉर्म में पाया जाता है सल्फर? सल्फर बेटा अभी पिछला सफा देखो बेटा, ऊपर वाला पेज देखो, उसमें लिखा हुआ है रोम्बिक फॉर्म में बेटा एग्जिस्ट करता है। 96 से लेस होगा तो रोम्बिक, 96 पर रोम्बिक कन्वर्ट होने लग जाएगी उसमें मोनोक्लिनिक में, और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे वो सारा मोनोक्लिनिक होगा। इसी तरह से दूसरा देखें बेटा question, why is white tin available at room temperature. तो व्हाइट टिन क्यों रूम टेम्परेचर पे पाया जाता है? तो आप लिखेंगे बेटा कि transition temperature of tin is 13.2 degree centigrade. So if temperature is below 13.2, tin will be available in, uh, gray form, and above 13.2 or at room temperature that is 25 degree centigrade, tin is present in white form. ठीक है बेटा, यानी कि इसका कॉन्सेप्ट ये है कि टिन व्हाइट फॉर्म में क्यों पाया जाता है रूम टेम्परेचर पर, तो क्योंकि उसका ट्रांजिशन टेम्परेचर 13 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो 13 से टेम्परेचर जब ज्यादा होगा तो वो व्हाइट फॉर्म में पाया जाता है, इसीलिए थर्ट-, अ, 13 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो टिन है that is available in white form. Next question देखिए बेटा, why is melting point of a solid considered its identification characteristic. बेटा जितनी भी सब्सटेंसेस, कोई भी न्यू सब्सटेंस जब बनती है तो सबसे पहला काम जो साइंटिस्ट करते हैं, कोई न्यू कंपाउंड बनाते हैं या कोई न्यू एलिमेंट बनाते हैं, अ, वानिया बेटा क्योंकि सॉलिड शार्प होता है, मुझे आपकी समझ नहीं आई क्या कहा आपने बेटा। नहीं, एक्चुअली जितने भी एलिमेंट हैं सबका मेल्टिंग पॉइंट डिफरेंट होता है बाकियों से, हर सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट बाकियों से डिफरेंट है। अगर किसी भी दो सब्सटेंसेस का मेल्टिंग पॉइंट सेम नहीं हो सकता, अगर मेल्टिंग पॉइंट सेम आ गया, अगर कोई आपको मैं दो चीजें कहता हूं, कहता हूं ए और बी का मेल्टिंग पॉइंट फाइंड करो, आपने कहा सर ए का भी 37 है और बी का भी 37 है, इसका मतलब है ए और बी दोनों के अंदर चीज एक ही थी। तो, अ, नहीं अवैस बेटा, I don't think so. Try to refresh your connection. 4G आ रहा है मेरे पास बेटा, I think issue नहीं आ रहा आवाज में। तो याद रखेंगे बेटा कि पीरियोडिक टेबल के जितने भी एलिमेंट्स हैं सबके मेल्टिंग पॉइंट बाकियों एक दूसरे से डिफरेंट होंगे। तो हम कह सकते हैं कि every solid has melting, every solid has a different melting point than others. Every melting, every solid has melting point different than others, that's why it is considered its identification characteristic. अगर मैं आपको कोई सॉलिड देता हूं, आप कहते हैं सर इसका मैंने मेल्टिंग पॉइंट फाइंड किया है 97, मैं फिर आपको कहता हूं जाओ लिटरेचर में देखो और 97 किसका टेम्परेचर होता है, तो आप कहते हैं सर 97 जो है वो तो सोडियम का है, इसका मतलब है जो सब्सटेंस आपने मेजर किया है जिसका मेल्टिंग पॉइंट वो सोडियम था। अच्छा बेटे अभी हमारे पास 3 मिनट है, हुजैफा जस्ट हम इसको वाइंड अप कर लेते हैं, फिर आप चले जाइएगा सब बच्चे, क्योंकि पच-, 55 मिनट तक बेटा हमारे पास टाइम है, 11:55 तक। अभी 47 है, अभी 7-8 मिनट रहते हैं, 3 मिनट तो वैसे इस क्लास में मेरे अपने रहते हैं, 5 मिनट तो वैसे एक्स्ट्रा होते हैं। उसके बाद बेटा why amorphous solids do not have sharp melting and boiling point while crystalline solids do have. तो बेटा क्योंकि एमॉर्फस सॉलिड्स में कोई एलिमेंट्स की अरेंजमेंट नहीं होती, जबकि, अ, क्रिस्टलाइन सॉलिड में डेफिनेट अरेंजमेंट और 3 डायमेंशनल पैटर्न ऑफ एलिमेंट्स होता है। Which is lighter than, which is lighter one, aluminium और गोल्ड। तो इसका मुझे एग्जैक्ट नहीं मालूम बेटा, इसको आप उधर से देख लेंगे बुक से, हमारे अभी इसको हमने देखा नहीं। एल्यूमिनियम is light, इसका मुझे नहीं, अ, कंफर्म बेटे, ये आप देख लेंगे नोट से। Write the molecular formula of sulphur, uh, sulphur molecule. तो सल्फर का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है बेटा? एस एट है। Uh, which allotropic form of carbon is stable at room temperature? तो रूम टेम्परेचर पे बेटा उसकी ग्रेफाइट भी स्टेबल है और डायमंड भी उसकी एलोट्रोपिक फॉर्म जो है वो स्टेबल है। And state whether allotropy is shown by elements और कंपाउंड्स और बोथ। तो बेटा allotropy is shown by elements, allotropy elements show करते हैं बेटा, जैसे सल्फर एक एलिमेंट, कार्बन एक एलिमेंट, ऑक्सीजन एक एलिमेंट, तो Allotropy एलिमेंट्स शो करते हैं जी बेटा। तो हाँ ऐसे ही ओनली एलिमेंट्स। तो आप बेटा आप लोग ये जो, अ, curing with salt to preserve meat ये भी पढ़ लेंगे। और एमसीक्यूज को आपने, मैं फिर कह रहा हूँ बेटा, अ, आप लोगों ने एमसीक्यूज को खुद सॉल्व करना है। जो एमसीक्यू समझ ना आ रहा हो वो आप मुझसे पूछेंगे। एमसीक्यूज को खुद सॉल्व करना है, जो समझ ना आ रहा हो वो कल मुझसे पूछेंगे। अगर आपके एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन या एमसीक्यूज में प्रॉब्लम होगा तो वो कल डिस्कस करेंगे, otherwise we will move toward next chapter. Okay बच्चों, आज के लिए इतना ही बेटा, अल्लाह हाफिज बेटा।
और बेटा अपने नाम वही रखें जो आपका नाम है। अगर आपको शर्मिंदगी होती है अपना नाम शो करवाने से कि पता नहीं हमारे वालिदैन ने हमारा नाम शायद कोई बहुत बुरा रख दिया है, तो फिर आप ना रखें। लेकिन अगर आपको अपना नाम अच्छा लगता है तो फिर अपना नाम ही लिखा करें, ताकि मुझे भी पता चले कौन कौन क्लास में है। अभी एक बच्चे को मैंने क्लास से निकाला है, उसका नाम पता नहीं क्या लिखा हुआ था, वन नाम लिखा हुआ था। एक का एक कोई नाम है? जी बेटा मैं आज की क्लास अभी यूट्यूब पे अपलोड कर देता हूँ, जैसे ही लेक्चर खत्म होता है मैं अपलोड कर दूंगा पाँच मिनट के अंदर अंदर। अल्लाह हाफिज़ बच्चों।